साथियों नमस्कार, स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। साथियों, आज की वीडियो इंग्लिश से तैयारी करने वाले तमाम उन कैंडिडेट्स के लिए रहने वाली है जो विभिन्न शिक्षक भर्ती परीक्षाओं की तैयारी कर रहे हैं। साथियों, ये वीडियो आपके लिए बहुत ही फ़ायदेमंद रहने वाली है, इसलिए इस वीडियो को स्किप मत कीजिएगा, वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। वीडियो अगर आपको अच्छी लगे तो लाइक कर दीजिएगा, चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और नए वीडियोस के नोटिफिकेशन सबसे पहले प्राप्त करने के लिए जो बेल आइकन है उसको भी दबा दीजिएगा। और साथियों, आपके लिए एक महत्वपूर्ण जानकारी, मेरा जो टेलीग्राम चैनल है जिसका नाम भी क्या है, Sajid Sir Badet है, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाला जा रहा है, वहाँ पर आप महत्वपूर्ण पीडीएफ प्राप्त कर सकते हो और रीट और अन्य एग्जाम से संबंधित लेटेस्ट अपडेट भी आप प्राप्त कर सकते हो, तो उसको भी आप ज्वाइन कीजिए। तो साथियों, ये जो वीडियो है ये बड़ा खास रहने वाला है। साथियों, आगामी कुछ महीनों में विभिन्न शिक्षक भर्ती परीक्षाओं का आयोजन होने वाला है और उन्हीं परीक्षाओं को ध्यान में रखते हुए ये वीडियो मैं आपके सामने रख रहा हूँ। साथियों, ये जो वीडियो है इसमें महत्वपूर्ण इंग्लिश ग्रामर के क्वेश्चंस हैं जो अलग-अलग एग्जाम के अंदर पूछे गए हैं। ऐसे क्वेश्चंस हैं जो ज़्यादातर कैंडिडेट्स के गलत होते हैं और ये क्वेश्चंस जो मैं आपके सामने रख रहा हूँ ये बार-बार रिपीट होते आए हैं। तो उम्मीद है आगे के एग्जाम में भी ये क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे और अब की बार अगर इस टाइप के क्वेश्चन आ जाए जो मैं आपके सामने रख रहा हूँ, उम्मीद है आपका एक भी गलत नहीं होगा। लेकिन इसके लिए शर्त यह है कि आपको वीडियो लास्ट तक ज़रूर देखना होगा। ये रीट सेकंड ग्रेड और फर्स्ट ग्रेड इंग्लिश से जो तैयारी करने वाले हैं उन तमाम कैंडिडेट्स के लिए रहने वाला है। तो देखते हैं आज के अपने इस इम्पोर्टेंट इंग्लिश ग्रामर के प्रश्नों को जो विभिन्न प्रतियोगी परीक्षा के अंदर पूछे गए हैं। तो स्टार्ट करते हैं, लेट्स स्टार्ट. साथियों, स्टार्ट करते हैं आज के अपने इस महत्वपूर्ण प्रश्न उत्तरों को जो कि इंग्लिश ग्रामर के हैं। विभिन्न प्रतियोगी परीक्षा के अंदर ये बार-बार पूछे गए हैं और ऐसे क्वेश्चंस हैं जो ज़्यादातर कैंडिडेट्स गलत करके आ जाते हैं। तो पहला जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन जो आपके सामने है वो है each of the girl scouts रिक्त स्थान ए कम्युनिटी प्रोजेक्ट। तो इसके अंदर साथियों ज़्यादातर कैंडिडेट्स क्या करते हैं, स्काउट्स को देख करके प्लूरल कर बैठते हैं, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म लगा देते हैं। ध्यान रखिएगा, ईच ऑफ जब दिया हो तब आपको क्या करना है, वर्ब की first form plus S A S लगाना है। तो इसके अंदर जो सही उत्तर आएगा साथियों वो पार्टिसिपेट्स आएगा, ऑप्शन बी सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है आपके सामने जो कि सेकंड ग्रेड के अंदर पूछा गया है, रिक्त स्थान दिया हुआ है, his money has been stolen. तो इसका सही उत्तर होगा C, all his money stolen, कि उसका सारे जो पैसे थे वो स्टोलन हो चुके हैं, वो चुरा लिए गए हैं। सेकंड ग्रेड 2017 में ये पूछा गया था। अगला देखिए तीसरा क्वेश्चन जो कि आपके सामने है कि सी स्पेंट उसने बिताया useful hour in the botany garden, कि उन्होंने अपना एक यूजफुल जो घंटा था, उपयोगी जो घंटा था, वो कहाँ बिताया, बोटनी के बगीचे में। तो ये भी सेकंड ग्रेड 2017 में पूछा गया है। और इसके अंदर क्या आएगा, सी स्पेंट, यू को देख करके बहुत सारे कैंडिडेट्स है वो ए एन कर देते हैं, ए ई आई ओ यू ये देख करके कि ये वोवेल समझ लेते हैं, लेकिन ये क्या है, कॉन्सोनेंट है, तो इसका क्या आएगा, ए आएगा। इसका क्या आएगा साथियों, तीसरे में ए आएगा, तो इसका आपको ए करना है। अगला देखिए, did you see first half और second half of the movie, कि क्या आपने देखा द फर्स्ट हाफ और the second half of the movie, कि मूवी का आपने फर्स्ट हाफ और सेकंड हाफ क्या आपने देखा। तो ए बी और सी ये तीनों ऑप्शन नहीं आएंगे, इसके अंदर जो साथियों आएगा वो आएगा डी। चौथे में क्या आएगा, डी आएगा। तो इसका सही उत्तर क्या आ जाएगा, दोनों में द द आ जाएगा। Did you see the first half और the second half of the movie. अगला देखिए, he is always his temper, तो यहाँ पे साथियों देखिए ही इज ऑलवेज, इसके बाद यहाँ पे क्या आएगा, वर्ब की first form plus I N G आएगा, ये कंटिन्यूस का है तो ऑप्शन सी इसका हो जाएगा। तो पहले ये जो क्वेश्चन रख रहा हूँ ये 2017 सेकंड ग्रेड में पूछे गए हैं, उनके हैं। अगला बहुत ही शानदार क्वेश्चन है, ये आपको कमेंट बॉक्स के अंदर बताना है कि इसका सही जवाब क्या होगा। जो भी आप बताओगे उसका सही जो उत्तर आप बताओगे उसको पिन कर दिया जाएगा। तो there means रिक्त स्थान सिंपल, there means उसके बाद क्या है, रिक्त स्थान सिंपल, हेड हेज is या आर, क्या आएगा इसमें, इज आएगा या आर आएगा, ये आप सोच करके कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा। आगे बढ़ते हैं, ए बंच ऑफ कीज, बहुत शानदार है, बार बार प्रश्न पूछे जाते हैं। बंच ऑफ कीज, तो यहाँ पे एक गुच्छा है कीज का, कीज को देख करके प्लूरल कर बैठते हैं ज़्यादातर, प्लूरल नहीं है ये, एक चाबी का गुच्छा है ये, ये सिंगुलर हो गया बंच ऑफ कीज, तो यहाँ पे डी आ जाएगा। अगला देखिए, the train is running behind the time, कि ट्रेन है वो टाइम से पीछे यानी कि चल रही है। अगला प्रश्न जो बार बार परीक्षा में पूछा जाता है कि neither of the students interested in extra classes, neither of the students. साथियों ये भी एक नियम है, नाइदर जब दिया हो तो उसके बाद सिंगुलर ही वर्ब आती है, तो नाइदर ऑफ द स्टूडेंट्स देख करके आप आर मत कराना, इज आएगा। Neither of the students is interested in extra classes. और ज़्यादातर कैंडिडेट्स का यह गलत होता है, वो स्टूडेंट्स को देख करके कि स्टूडेंट्स प्लूरल है और उसका आर कर बैठते हैं। तो साथियों इस तरह से अब अगला प्रश्न है, the hand writing is legible, anyone की हैंड राइटिंग है वो पढ़ने योग्य है, anyone can easily read it, कोई भी उसको इजीली क्या कर सकता है, पढ़ सकता है। तो इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा, डी हो जाएगा। तो साथियों अगला प्रश्न देखते हैं, the police are suppose to, police are suppose to the thief as soon as a theft is reported. तो गो आफ्टर यहाँ पे यानी कि पीछा करना होगा, कि ऐसा माना जाता है कि the police are suppose to go after the thief, कि थिफ का पीछा किया जैसे ही यानी कि as soon as a theft is reported, जैसे ही चोरी की रिपोर्ट दी गई उसके तुरंत बाद ऐसा माना जाता है कि पुलिस ने चोर का गो आफ्टर किया। अगला देखिए, the match was called off, match है वो रद्द कर दिया गया, कॉल्ड ऑफ इंपॉर्टेंट है, बार बार आता है। अगला चौदहवां प्रश्न, he was tired of work he sat down to rest, कि वह काम से थक गया और he sat down to rest, और वह रेस्ट के लिए बैठ गया। Join into a single, single sentence, single sentence के अंदर आपको, सॉरी सिंपल सेंटेंस में आपको यानी जोड़ना है, सिंगल नहीं लिखना है यहाँ पे। तो इसका देखिए, tired of work he sat down to rest, तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा साथियों, डी हो जाएगा, कि टायर्ड ऑफ वर्क, वर्क से थकने के बाद he sat down to rest, वह रेस्ट के लिए बैठ गया। तो जो भी आप देख रहे हो, लास्ट क्वेश्चन आज की सीरीज का कि he purchase the factory that belong to his friends, इसको ट्रांसलेट करना है सिंपल सेंटेंस में कि उन्होंने एक फैक्ट्री खरीदी जो बिलोंग करती है, करती थी किससे, उसके फ्रेंड से। तो सिंपल क्या हो जाएगा, ही परचेज्ड, उसने परचेज किया फैक्ट्री को जो कि किससे बिलोंग रखती थी, उसके फ्रेंड्स थे। तो he purchased his friends factory, sorry इसका क्या हो जाएगा, he purchased his friends factory. तो साथियों ये अपने पंद्रह क्वेश्चनों की ये सीरीज़ थी, उम्मीद है आपको अच्छी लगी होगी। वीडियो अगर आपको अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। Thank you very much.